हेलो गाइस, आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं free fire की 8 ऐसी प्रो सेटिंग्स के बारे में जो हर एक प्रो प्लेयर यूज़ करता है। अगर आप सभी उन प्रो सेटिंग्स को यूज़ करोगे तो आपका गेम प्ले भी एकदम नेक्स्ट लेवल का हो जाएगा। जैसे गाइस अगर आपके वन टैप नहीं पड़ पा रहे या फिर आपके ड्रैग हेडशॉट नहीं लग पा रहे हैं या फिर आपका मूवमेंट काफ़ी ज़्यादा स्लो है, तो गाइस अगर आपको भी ये सारी कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो इस वीडियो को देखने के बाद आपकी ये सारी प्रॉब्लम्स 100% सॉल्व हो जाएंगी। Because मैं आपको 8 ऐसी प्रो सेटिंग्स बताने वाला हूँ। अगर आप उन सेटिंग्स को अपने free fire गेम के अंदर अप्लाई कर लेते हो तो आपके भी easily one tap and drag headshot लगना स्टार्ट हो जाएंगे। एंड साथ ही गाइस आप हर एक मैच को, चाहे CS हो या फिर BR, आप हर एक मैच को आसानी से बुया भी कर लोगे। तो जल्दी से इस बात के लिए वीडियो को अभी से आप लाइक कर दो। एंड साथ ही गाइस आप देख सकते हो 97% ऐसे बंदे हैं जो मेरी वीडियो को रेगुलर वॉच करते हैं बट सब्सक्राइब नहीं करते। तो यार दिल से बुरा लगता है, ऐसा मत करो। अभी कभी यार चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो एंड जो भी नोटिफिकेशन बेल आ रही है उसे ऑल पर सेलेक्ट कर लेना। तो चलिए गाइस इस धमाकेदार वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अब गाइस देखो सबसे पहले बात कर लेते हैं प्रो सेटिंग नंबर 1 के बारे में। इसके लिए आपको क्या कुछ करना है, आपको अपने free fire गेम की सेटिंग को ओपन करना है एंड आपको डिस्प्ले में आ जाना है। डिस्प्ले में आने के बाद आपको सबसे नीचे आना है एंड यहाँ पर आपको एक सेटिंग देखने को मिलेगी जिसका नाम है गन शॉट्स अलर्ट। तो आपको इस वाली सेटिंग को अभी कभी ऑन कर देना है। अब गाइस इस वाली सेटिंग को ऑन करने से क्या कुछ होगा कि जब भी आप free fire गेम को खेलोगे एंड अगर आपके आसपास एनिमी फायरिंग करेंगे तो आपके करेक्टर के पास ऐसा रेड रेड सिंबल बन के आ जाएगा, जिससे आपको पहले से पता लग जाएगा कि हाँ भाई आपके आसपास एनिमी फायरिंग कर रहे हैं एंड आप पहले से अलर्ट होके ईजिली एनिमी को मार भी सकते हो। तो ये वाली सेटिंग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड आपको अभी कभी ये जो गन शॉट अलर्ट वाली सेटिंग है ना इसको आपको ऑन कर देना है। इसके अलावा गाइस आपको ऊपर आना है एंड यहाँ पर आपको एक और सेटिंग देखने को मिलेगी जिसका नाम है हाई FPS। अब गाइस हाई FPS में बेसिकली आपको 3 ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, नॉर्मल, इनहांस्ड एंड आपको हाई। तो आपको क्या कुछ करना है, यहाँ पर आपको हाई FPS पर ही अपने free fire गेम को खेलना है। Because guys अगर यहाँ पे आप नॉर्मल कर देते हो तो इससे आपके जो FPS है ना वो लो हो जाएंगे एंड आपके हेडशॉट भी काफ़ी ज़्यादा कम लगेंगे। तो आपको जो हाई FPS वाली सेटिंग में आपको इसको हाई कर देना है। हाई करने से क्या कुछ होगा, आपके FPS भी बढ़ जाएंगे एंड आपके हेडशॉट भी पहले से ज़्यादा लगेंगे। अब बात कर लेते हैं गाइस हम प्रो सेटिंग नंबर 2 के बारे में। अब गाइस उसके लिए आपको क्या कुछ करना है, आपको नीचे आना है एंड आपको नीचे free fire max की सेटिंग में चले आना है। अब गाइस देखो जैसे आप free fire max की सेटिंग में आते हो ना तो यहाँ पर आपको बहुत सारी सेटिंग देखने को मिल जाएंगी, जैसे login video, lobby style, audio style. तो यहाँ पर आप जितने भी सेटिंग देख रहे हो ना, सबसे पहले आपको सभी सेटिंग को ऑफ एंड क्लासिक करना है, ठीक है। जैसे मैं कर रहा हूँ वैसे आपको सभी सेटिंग्स को ऑफ एंड क्लासिक कर देना है। अब गाइस यहाँ पर आपको ओनली एक सेटिंग को ऑन करना है, वो है गाइस HD texture. अब गाइस HD texture को ऑन करने से क्या कुछ होगा, जब भी आप free fire गेम को खेलोगे तो वो एकदम फुल HD में चलने वाला है। तो आपको बस यहाँ पे एक ही सेटिंग ऑन करना है, बाकी यहाँ पे जितने भी सेटिंग है ना सब कुछ आपको ऑफ एंड क्लासिक कर देना है। अब हम बात कर लेते हैं प्रो सेटिंग नंबर 3 के बारे में। इसके लिए आपको क्या कुछ करना है, आपको ऊपर वाइब्रेशन वाली सेटिंग में आना है। अब गाइस यहाँ पर आपको बहुत सारे वाइब्रेशन देखने को मिलेंगे, बट गाइस यहाँ पे आपको ओनली एक ही वाइब्रेशन को ऑन करना है, वो है गाइस साउंड विजुअलाइजेशन वाइब्रेशन। आपको बस इस वाले वाइब्रेशन को ऑन करना है एंड जैसे आप इस वाले वाइब्रेशन को ऑन करोगे यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, फुट स्टेप्स एंड गन शॉट। यहाँ पर आपको दोनों को ऐसे इनेबल कर देना है। अब गाइस देखो फुट स्टेप्स वाली सेटिंग को ऑन करने से क्या कुछ होगा, जब भी आप अपने free fire गेम को खेलोगे एंड एनिमी अगर आपके आसपास होगा एंड उसके फुट स्टेप आएंगे तो गाइस वहाँ पे आपका जो फोन है ना वो ऑटोमेटिकली वाइब्रेट होने लग जाएगा। अब गाइस इससे आपको पहले से पता लग जाएगा कि हाँ भाई हमारा फोन वाइब्रेट कर रहा है, हमारे आसपास एनिमी है एंड आप इजीली एनिमी को वहाँ पे अलर्ट होके मार पाओगे। इसके अलावा गाइस देखो गन शॉट्स को ऑन करने से क्या कुछ होगा, अगर आप गन शॉट वाली सेटिंग को ऑन रखोगे तो इससे ये होगा कि जब भी आप free fire गेम को खेलोगे एंड अगर आपके आसपास एनिमी फायरिंग करेंगे तो वहाँ पे भी आपका फ़ोन ऑटोमेटिक वाइब्रेट होने लग जाएगा, जिससे आपको पहले से पता लग जाएगा कि हाँ भाई हमारे आसपास एनिमी फायरिंग कर रहे हैं। तो बस आपको यहाँ पे फुट स्टेप्स एंड गन shot दोनों सेटिंग को वाइब्रेशन में ऑन कर देना है। बाकी की यहाँ पे जितने भी वाइब्रेशन वाली सेटिंग है सब कुछ आपको ऑफ ही रखना है। अब बात कर लेते हैं गाइस हम प्रो सेटिंग नंबर 4 के बारे में। इसके लिए आपको क्या कुछ करना है, आपको ऊपर आना है एंड आपको ऊपर कंट्रोल्स में चले आना है। कंट्रोल्स में जाने के बाद यहाँ पर आपको एक सेटिंग देखने को मिलेगी जिसका नाम है फ्री लुक। तो बस यहाँ पे आपको इस फ्री लुक वाली सेटिंग को अभी कभी ऑन कर देना है। अब अगर आप फ्री लुक को ऑन कर देते हो तो इससे क्या कुछ होगा, जब भी आप अपने free fire गेम को खेलोगे तो वहाँ पे गेम के अंदर आपको छोटी सी आंख देखने को मिल जाएगी। अब गाइस इस आंख का क्या कुछ काम होगा, जब भी आपका करेक्टर दौड़ेगा तो अगर आप इस आंख पर क्लिक करके इस आंख को इधर उधर मूव करोगे तो आप अपने करेक्टर को 360 डिग्री घुमा सकते हो, ठीक है। एंड इसके अलावा गाइस आप जब भी लैंड करोगे तो आप अपने पैराशूट को 360 डिग्री घुमा के आसपास अपने एनिमी को भी देख सकते हो, यानी कौन कौन एनिमी कहाँ पे लैंड कर रहा है। एंड इस वाली सेटिंग से आप देखो दौड़ते हुए भी आसपास अपने एनिमी को देख पाओगे कि हाँ भाई एनिमी कहाँ है। तो ये वाली सेटिंग भी काफ़ी ज़्यादा काम की है, तो आपको इस फ्री लुक वाली सेटिंग को अभी कभी ऑन कर देना है। हम बात कर लेते हैं प्रो सेटिंग नंबर 5 के बारे में। अब गाइस इसके लिए आपको क्या कुछ करना है, आपको नीचे एक सेटिंग देखने को मिलेगी जिसका नाम है आइटम फाइंडर। तो आपको आइटम फाइंडर में 3 ऑप्शन देखने को मिलेंगे, Always on, recommended time and always off. तो यहाँ पर आपको देखो गाइस रिकमेंडेड टाइम पर सेलेक्ट कर देना है। अब गाइस देखो इस वाली सेटिंग को रिकमेंडेड टाइम पर सेलेक्ट करने से क्या कुछ होगा, जब भी आप लैंड करोगे तो अगर आपके आसपास लूट पड़ी होगी जैसे मेडिकेट, बैकपैक या फिर कोई भी कुछ भी पड़ा है तो वहाँ पे वो आपको पहले से पिन करके दिखा देगा कि आपके आसपास ये वाली लूट पड़ी हुई है एंड आप वहाँ पे जाके इजीली लूट सकते हो। तो ये वाली सेटिंग बहुत ज़्यादा काम की है because अगर आपके आसपास लूट होगी तो आपको पहले से पता लग जाएगा कि कौन सा आइटम कहाँ पे पड़ा हुआ है एंड आप इजीली सबसे पहले लूट करोगे। एंड अगर आप लूट कर लोगे तो आप इजीली बंदों को भी मार सकते हो। Because क्या कुछ होता है, कभी कभी आप लूट नहीं कर पाते एंड सामने वाला लूट करके आ जाता है एंड आपको सबसे पहले मार के चला जाता है। तो बस ये वाली सेटिंग वहाँ पे बहुत ज़्यादा काम करेगी। तो आपको ये जो आइटम फाइंडर वाली सेटिंग है ना, इसको आपको ऑलवेज रिकमेंडेड टाइम पर ही सेलेक्ट कर देना है। इसके बाद गाइस हम बात कर लेते हैं प्रो सेटिंग नंबर 6 के बारे में। इसके लिए आपको ऊपर आना है एंड यहाँ पर आपको एक सेटिंग देखने को मिलेगी जिसका नाम है reload progress on cross hair. इस वाली सेटिंग को भी गैस यहाँ से आपको ऑन कर देना है। अब गैस देखो इस वाली सेटिंग को ऑन करने से क्या कुछ होगा, जब भी आपकी किसी भी गन की एमओ खत्म होंगी एंड आपकी गन रिलोड होगी तो वहाँ पे एक गोल सर्कल आ जाएगा जिससे आपको पता लग जाएगा कि आपकी गन कितनी देर में रिलोड होने वाली है। यानी गैस देखो जब भी आप free fire गेम को खेलते हो ना तो वहाँ पे आपकी एक एक सेकंड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है एंड गाइस देखो वही एक सेकंड आपको भी मरवा सकती है एंड सामने वाले एनिमी को भी मार सकती है। अब गाइस देखो इससे क्या कुछ होगा, जब भी आपकी गन रिलोड होगी ना तो वहाँ पे आपको पता लग जाएगा कि हाँ भाई हमारी गन रिलोड हो रही है एंड कितने देर बाद हमारी गन रिलोड होने वाली है। एंड इससे क्या कुछ होगा, जैसी आपकी गन रिलोड होने वाली होगी आप पहले से एडवांस में अपने फायर वाले बटन पर क्लिक करोगे जिससे आप बहुत जल्दी एनिमी को मार पाओगे। तो आपको ये जो reload progress and cross hair है ना, इस वाली सेटिंग को भी हमेशा आपको ऑन ही रखना है। अब हम बात कर लेते हैं प्रो सेटिंग नंबर 7 के बारे में। इसके लिए आपको क्या कुछ करना है, आपको नीचे आना है एंड यहाँ पर आपको एक सेटिंग देखने को मिलेगी जिसका नाम है परमानेंट ग्लूवॉल बटन। तो अगर आपकी वाली सेटिंग ऑन रहेगी तो इससे क्या कुछ होगा, आप जब भी ग्लूवॉल को यूज़ करोगे एंड आपकी ग्लूवॉल खत्म हो जाएगी फिर भी वहाँ पे आपका ग्लूवॉल का बटन शो होता रहेगा एंड वहाँ पे जीरो वॉल दिखा देगा। इससे देखो बंदे कंफ्यूज हो जाते हैं, यानी बंदे फायर कर रहे हैं एंड उनको वहाँ पे जीरो वॉल वाला बटन शो होगा जिससे बंदे कंफ्यूज होंगे कि हाँ भाई हमारे पास शायद वॉल है एंड वो मिस्टेक से वहाँ पे क्लिक कर देते हैं। इससे क्या कुछ होगा, आपके पास वॉल तो नहीं होगी तो वहाँ पे वॉल लगेगी नहीं एंड सामने वाला एनिमी इस बात का फायदा उठाएगा एंड आपको इजीली मार जाएगा। तो बस आपको इस परमानेंट ग्लूवॉल बटन वाली सेटिंग को यहाँ से ऑफ कर देना है। इससे क्या कुछ होगा, जब भी आपकी वॉल खत्म हो जाएगी तो वहां पे आपका ग्लूवॉल का बटन ऑटोमेटिक गायब हो जाएगा। अब गाइस इससे आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहेगी because जैसे आपके पास वॉल सारी खत्म हो जाएंगी आपका जो भी ग्लू वॉल का बटन है ना वो भी वहां से हट जाएगा, जिससे आपकी सारी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी एंड आपको पता रहेगा कि हाँ भाई हमारे पास वॉल नहीं है, अब बस इनेमी को मारो यार, वॉल तो है ही नहीं। तो बस आपको इस परमानेंट ग्लू वॉल बटन वाली सेटिंग को हमेशा ऑफ ही रखना है। अब गाइस देखो इसके बाद बात कर लेते हैं लास्ट प्रो सेटिंग यानी प्रो सेटिंग नंबर 8 के बारे में। अब गाइस देखो इस वाली सेटिंग से आप अपनी आईडी को हैक होने से भी बचा सकते हो, because देखो जो बंदों के पास आईडी होती है ना वो उस आईडी में काफ़ी ज़्यादा मेहनत करते हैं एंड बहुत सारे बंदे बहुत सारे पैसे भी लगा देते हैं, अपना टाइम भी इन्वेस्ट करते हैं। तो अगर उनकी आईडी कोई हैक कर लेता है ना फिर बंदे इधर से उधर भागते हैं एंड रोते हैं। तो वैसे ये वाली सेटिंग आपकी आईडी को हैक होने से बचा सकती है भाई, इससे आपकी आईडी एकदम सेफ रहेगी। तो क्या सेटिंग है वो मैं अब आपको बता देता हूँ। अब गाइस देखो इसके लिए आपको क्या कुछ करना है, आपको अपने free fire गेम की बेसिक वाली सेटिंग में आना है। अब गाइस देखो यहाँ पर आपको एक सेटिंग देखने को मिलेगी जिसका नाम है लॉग इन हिस्ट्री। तो गाइस आपको लॉग इन हिस्ट्री पर क्लिक करना है एंड यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपका जो भी free fire का अकाउंट है वो किस किस डिवाइस में लॉगिन है। एंड गाइस अगर यहाँ पे आपको लगता है कि आपका जो free fire का अकाउंट है वो किसी अननोन डिवाइस में लॉगिन है तो आपको क्या कुछ करना है, आपको नीचे से log out from all device कर देना है। इससे क्या कुछ होगा, आपका free fire का जो भी अकाउंट है ना वो सभी डिवाइस से हट जाएगा एंड आपको दोबारा से अपने free fire गेम को ऐसे लॉगिन करना है एंड आपका जो free fire गेम है ना वो आपके अकाउंट में लॉगिन रहेगा। एंड गाइस साथ ही आपको एक और चीज़ का ध्यान देना है, अगर आपको लगता है कि आपका free fire अकाउंट किसी अननोन डिवाइस में लॉगिन है तो आपको अभी कभी अपने free fire अकाउंट के पासवर्ड को चेंज कर देना है एंड आपका free fire अकाउंट जिससे भी लिंक है, चाहे गूगल हो या फिर फेसबुक हो, आपको अभी कभी 2 स्टेप वेरिफिकेशन को ऑन कर देना है। इससे क्या कुछ होगा, अगर हैकर को आपके पासवर्ड का पता भी लग जाएगा तब भी वो आपके अकाउंट को लॉगिन नहीं कर पाएगा, because जब भी हैकर आपके आईडी एंड पासवर्ड को डाल के आपके अकाउंट को लॉगिन करेगा तो देखो 2 स्टेप वेरिफिकेशन की वजह से आपके पास नोटिफिकेशन आएगी एंड अगर आप नोटिफिकेशन को अलाउ करोगे या फिर हैकर को OTP दोगे तभी वो आपके अकाउंट को लॉगिन कर पाएगा। तो बस आपको 2 स्टेप वेरिफिकेशन अभी कभी ऑन कर लेना है, because guys hacker अभी के टाइम में बहुत ज़्यादा एक्टिव हो चुके हैं, वो आपकी आईडी को हैक कर सकते हैं। तो बस आप इस तरीके से अपनी आईडी को एकदम सेफ एंड सिक्योर रख सकते हो। तो बस यही है सारी की सारी प्रो सेटिंग मैंने आपको बता दी। आपको सारी की सारी सेटिंग को जैसे मैंने बताया आपको अपने गेम के अंदर अप्लाई करना है, आपका गेम प्ले काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो जाएगा। तो बस इस बात के लिए वीडियो को आप लाइक कर दो एंड देखो चैनल को बिना सब्सक्राइब किए कोई नहीं जाएगा यार, प्लीज़ यार सब्सक्राइब भी कर देना। तो गाइस जब तक के लिए टाटा एंड बाय बाय।